नमस्कार बच्चों, कैसे सभी बढ़िया होंगे। तो बच्चों ये जो आज का लेक्चर है इसको रिकॉर्ड करने का मेरा उद्देश्य यही है कि बहुत सारे बच्चों के आप लोगों के मैसेजेस आ रहे थे, कॉल आ रहे थे कि सर कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें, डेट कब है, क्या पोस्टपोन्ड हो जाएगी डेट, क्या बढ़ेगी। यहाँ पर कोई आ, अभी कई लोग यूट्यूब पर वीडियो बना के डाल देते हैं कि ये देखो पेपर की कटिंग, ये पेपर की कटिंग लेके आते हैं और डाल देते हैं कि भाई साहब ये देखो पेपर की डेट बढ़ने वाली, ये बढ़ने वाली है। देखो बच्चों मैं बताऊं आपको, सबसे पहले पहले तो आप अपने दिमाग से ये भ्रम वाली चीज़ें निकाल दो कि डेट बढ़ेगी, ये होगा वो होगा। अरे बढ़ेगी तो बढ़ जाएगी। हमारा जब हम सर पर कफन बांध के पीएटी का भाई बैठे हैं, सोचे हैं कि हमें पीएटी ही क्रैक करनी है, तो आप बताइए मुझे क्या फ़र्क पड़ता है यदि 10-15 दिन बढ़ भी गई। और मैं तो ये मानता हूँ ये बिल्कुल मत छोड़ो, सोचो कि बढ़ जाएगी, बेटा बिल्कुल नहीं बढ़ने वाली, कोई भी ऐसी सिचुएशन नहीं है कि डेट बढ़ेगी। समझ में बात आई? तो अपने दिमाग में यही सेट करके चलो। देखो मैं बता देता हूँ, अब उसका सही इस्तेमाल करना भी सीखो। आप कैसे सीखो, यहाँ देखो कुछ नहीं करना बच्चों, आप जो के पास जो किडनी है ना, आपका मोबाइल जो किडनी बना के रखे हो, गूगल खोलना, इस पर एम पी पी भी डालना, यहाँ पर इंटरफेस खुलेगा M P G O V dot in का, और एम्प्लॉय सिलेक्शन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट खुलेगी, या इंग्लिश हिंदी जो भी आपको करना हो वो कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ यहाँ ये लेटेस्ट अपडेट चल रहे हैं, तो यहाँ पर अभी तक कोई भी ना तो एडमिट कार्ड का अपडेट आया है, ना कुछ ऐसा आया है कि बढ़ गई। ये देखो वेटनरी के ऑनलाइन फिशरीज के फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, द हेट का भी फॉर्म स्टार्ट हो गया, animal HUSBANDRY वाले, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीजें। अब देखो कैलेंडर कहाँ से देखोगे, यहाँ है आपका, यहाँ आपका एग्जाम शेड्यूल दिया गया है। यहाँ देखो एग्जाम शेड्यूल की बात करें यदि 2023, तो यहाँ देखो आपका 2 अगस्त को जो पेपर दिया गया हाई स्कूल का, इसके नीचे आओगे 25 जुलाई को किसका है, फिशरीज वेटनरी वाला है। इसके बाद animal HUSBANDRY का भी 25 जुलाई को है। ये वरिष्ठ कृषि विस्तार अधिकारी के 21 जुलाई को इनके फॉर्म, इनका डेट बढ़ा है अभी। लेकिन बेटा एंट्रेंस एग्जाम जो है देखो यहाँ पर आपका प्री एग्रीकल्चर टेस्ट ये 11 जुलाई ही बता रहा। देखो दो दिन पेपर होने आपके 11 और 12, दो टेंटेटिव डेट थी, तो अभी वही डेट है। इसलिए अपने दिमाग से ये यार फालतू में टाइम वेस्ट करना निकाल दो बच्चे। जिस दिन डेट बढ़ेगी आपको ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे जाके चेक करना है क्या इस पर पड़ी, इस पर डेट डली है, तभी आप मानना बच्चे, नहीं तो कुछ मत माना करो, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का जमाना है, कुछ भी परोसा जा रहा है और उसके चक्कर में आप उस वीडियो को देखने में क्या करते हो, समय बर्बाद कर देते हो, टाइम खराब करते हो, फिर मन में बहुत सारे ख्याल चलने लगते हैं, यार तैयारी करें या ना करें, कितनी बढ़ गई होगी, आराम से रिलैक्स होकर बैठ जाओगे, अरे अभी तो एक महीना पड़ा है, ये पड़ा। बच्चे यही फेलियर्स के कारण होते हैं आपके, सबसे बड़े फेलियर्स के कारण यही है।
तो इतना समझे। अब दूसरी बात पर आता हूँ, एक बात तो हमारी कंप्लीट हुई। दूसरी बात हम कुछ बच्चों को लेकर, कुछ बच्चों को बहुत सारा डाउट था कि सर मैं क्या करूँ, कैसे तैयारी करूँ, बहुत कम टाइम बचा है, इतने कम टाइम में कैसे पॉसिबल है चीज़ें, क्या कैसे करेंगे, क्या करें। तो बच्चों सबसे पहले तो बात ये आती है कि आप इतने दिनों से कर क्या रहे थे, सबसे बड़ी चीज़, क्या आप रिजल्ट, रिजल्ट आने के बाद ही स्टार्ट करते हो, क्या आपने इलेवन ट्वेल्थ में नहीं पढ़ा? तो सबसे पहले मेरा ये है कि जिन बच्चों ने, जिन बच्चों ने बच्चे, जिन बच्चों ने इलेवन ट्वेल्थ में, है ना, इलेवेंथ में, एक मिनट बच्चे, जिन बच्चों ने इलेवेंथ में या फिर ट्वेल्थ में, ठीक है, इलेवेंथ ट्वेल्थ में जिनका अच्छा है, देखो जिसने इलेवेंथ का पूरा पढ़ा है, ट्वेल्थ का पूरा पढ़ा है, तो मैं ये मानता हूँ कि उनको परेशानी होनी नहीं है। बस आप क्या करो कि जो सिलेबस है, है ना, सिलेबस है आपका, उस सिलेबस को बेटा उठाओ, पीएटी के सिलेबस को आप उठाओ और उस सिलेबस में से जो चीजें आपको आ रही हैं, चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, ठीक है, मैथ्स हो या बायो हो, तो इसमें से एटलीस्ट इतना करके तो आओ। जैसे मान लो ये 25 का आता है, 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 तो एटलीस्ट इसमें से मतलब आप 100 में से इतना करो कि बच्चे 50 नंबर तो लेकर आ जाओ, ठीक है। मतलब जो स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है, बस आप एक काम करो, जो आपका स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है, स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट समझ रहे हो बच्चे, यानी आपकी फिजिक्स अच्छी आती है तो आप फिजिक्स को और अच्छा करो ताकि एक भी क्वेश्चन आपका गलत ना हो। केमिस्ट्री अच्छी है तो आप केमिस्ट्री कर सकते हो, मैथ्स अच्छी है तो मैथ्स कर सकते हो, और बायो अच्छी है तो बायो करो। एटलीस्ट बायो तो मोस्टली बच्चों की थोड़ी ठीक ठाक ही रहती है। तो कमांड ये बनाओ। अब आप सबसे ज्यादा टाइम उसी पर दो जो गलतियां आपके जो कमांडेड सब्जेक्ट पर हो रही थी, जिसमें आप अच्छा कर रहे थे, यदि उसमें जो गलतियां आ रही तो ट्राई ये करो कि उसमें अच्छे से करो। फिर यदि टाइम बचता तो अदर सब्जेक्ट को भी टाइम दो। एक तो ये बात हो गई, ठीक है। और जो बच्चे सब में अच्छा कर सकते हैं तो बेटा इसका अब कुछ नहीं है, आप तो इसके क्वेश्चंस उठाओ और क्वेश्चंस लगाओ, ठीक है। और उन क्वेश्चन से, ठीक है, उन क्वेश्चन से क्या करना है आपको, उन क्वेश्चन से आपको जो भी कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता उन क्वेश्चंस के माध्यम से उन कॉन्सेप्ट को पढ़ो, ठीक है, उन कॉन्सेप्ट को पढ़ो। और मैं तो ये मानता हूं बच्चे, अब समय है आपको पी वाई क्यू लगाने का। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठाओ, उनको सॉल्व करो, उनको लगाने के स्टार्ट करो, तो ऑटोमेटिकली आपकी चीजें अच्छी जाएगी। अब बात करते हैं हम किसकी बच्चे, बात करते हैं एग्रीकल्चर की। इसी में यही आपका मेन सब्जेक्ट है। तो एग्रीकल्चर देखो बच्चे 100 का आता है। जिन बच्चों का इलेवन ट्वेल्थ में एग्रीकल्चर अच्छा है तो वो कम से कम अच्छा करके आएंगे। क्यों? क्योंकि इलेवन ट्वेल्थ का ही बेस है बच्चे, इलेवेंथ और ट्वेल्थ का ही बेस है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। अब दूसरी चीज, आप ऐसा कर सकते हो मान लो अभी 11 को एग्जाम होना है, आज जब इस टाइम पर आप देख रहे होगे या मैं वीडियो बना रहा हूँ, आज 22 तारीख है, तो 22 से मान लो 8 दिन ये हैं आपके पास और 10 दिन वो है, तो आपके पास टोटल 18 डेज हैं। कितने डेज हैं बच्चे? 18 डेज है ना। अब इस 18 डेज को देखो आपके पास क्या है, एजी 1 2 और 3। अब यहां पर देखो 50 नंबर का तो ये है, इस 50 नंबर में क्या है आपका सब्जेक्ट सिलेबस, देखो सब्जेक्ट में। अब इसमें सबसे पहले तो आपका एग्रोनॉमी आएगा, ठीक है, एग्रोनॉमी हो गया। फिर इसके बाद आएगा इसमें सॉइल साइंस आ जाएगा, क्या आ जाएगा, सॉइल साइंस आ जाएगा। फिर आ जाएगा आपका हॉर्टिकल्चर, क्या आ जाएगा, हॉर्टिकल्चर। तो देखो बच्चे यहाँ पर एग्रोनॉमी में आपको क्रॉप्स पढ़नी है, बहुत सारी चीजें पढ़नी है। तो सबसे अच्छी चीजें मैं बताऊं, एग्रोनॉमी में आपको क्या-क्या पढ़ना है, एग्रोनॉमी में आपको क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले तो एग्रोनॉमी में जितनी भी फील्ड से रिलेटेड टर्मिनोलॉजी है, टर्मिनोलॉजी, ठीक है, टर्मिनोलॉजी उन्हें पढ़ो, ठीक है, जितनी भी परिभाषाएं होती हैं उन्हें पढ़ो। आ, आपके टाइप्स ऑफ फार्मिंग कितने होते हैं, टाइप्स ऑफ फार्मिंग यानी खेती के प्रकार कितने हैं उन्हें पढ़ना है आपको। इसके बाद बात करता हूं मैं इरिगेशन की, कोई ज्यादा टास्क नहीं है, एक ही दिन का काम है, यहां से क्वेश्चंस आते हैं। इरिगेशन को पढ़ो बच्चे। इरिगेशन के बाद बात करते हैं आपकी सोइंग मेथड्स की, ठीक है, सोइंग मेथड्स को पढ़ लो, यहां से क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद बात करते हैं सोइंग मेथड्स के बाद बात करते हैं, देखो टर्मिनोलॉजीज हो गई, टाइप्स ऑफ फार्मिंग यानी खेती के प्रकार हो गए, कितनी प्रकार की खेती हुई, इरिगेशन पढ़ लो, सोइंग मेथड्स यानी बुआई की विधियां पढ़ ली, सिंचाई की विधियां पढ़ ली। अब देखो यहाँ पर कुछ क्या इंपॉर्टेंट चीजें आती हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फसलें जो आपके सिलेबस में मेंशन हैं। क्रॉप्स कौन सी पढ़नी है बेटा, जो किसमें है, जो पीएटी के, पीएटी के सिलेबस में मेंशन है, वो आपको क्रॉप्स पढ़नी है, उनके बाहर कुछ नहीं पढ़नी। उन क्रॉप्स में भी आपको क्या पढ़ना है, देखो एक तो उनकी सीड रेट पढ़ लेना बच्चे, यानी बीज दर क्या होती है, बीज दर के बाद आपको क्या पढ़ना है उनका, आ, बीज दर के बाद उनका उत्पत्ति, ओरिजिन स्पेस, ठीक है, ओरिजिन पढ़ना है आपको, उत्पत्ति कहाँ से हुई है। दूसरी चीज उनके रोग पढ़ लेने हैं आपको, क्योंकि आजकल ये ट्रेंड में रोग से क्वेश्चंस आते हैं उनके, समझ में आई बात। और दूसरी चीज आपको स्पेसिंग पढ़नी है, स्पेसिंग मतलब बुआई के ना, स्पेसिंग में क्या करोगे, बुआई की मतलब जो आपकी दूरी रखी जाती है ना पौधे से पौधे, पंक्ति से पंक्ति, तो देखो ये सब आपको एग्रोनॉमी में पढ़ना है। तो देखो जिन बच्चों को अभी नहीं, मतलब अभी स्टार्ट कर रहे हैं तो उनके लिए देखो कुछ नहीं है, आप यदि ये भी करते हो तो 18 दिन है आपके पास, तो 18 दिन में ऐसे मान लो आप कुछ नहीं तो इनमें आपके कितने, आपके कुछ नहीं तो आपके ये हो रहे हैं 1 2 3 सब्जेक्ट, तो 6 दूनी 12, 6 3 18, क्या ये 6 दिन में कंप्लीट कर लोगे इतना?
पॉसिबल है इतना? बिल्कुल है। जी हाँ कर सकते हो बेटा, सिक्स डेज में इतना पॉसिबल है आपके लिए, बिल्कुल पॉसिबल है। अब दूसरी चीज, सिक्स डेज तो मैंने ज्यादा बोल दिए बच्चे, ये थ्री डेज में करोगे, ठीक है। अब इसके बाद अब देखो वो अपनी अपनी एफिशिएंसी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या कर सकते हो। इसके बाद सॉइल साइंस की बात करेंगे तो सॉइल साइंस में क्या क्या इंपॉर्टेंट रहने वाला है थोड़ा सा मैं बता देता हूं आपको। यदि मैं सॉइल साइंस की बात करता हूं बच्चे, मृदा विज्ञान की, तो सबसे पहले तो आपको क्या पढ़ना है मृदा में, इसकी उत्पत्ति, ठीक है, उत्पत्ति, उत्पत्ति के बारे में, ओरिजिन के बारे में पढ़ना है। दूसरी चीज, दूसरी चीज क्या पढ़ना है, इसके ऑर्डर जो आते हैं, यहां से क्वेश्चन आते हैं, यानी इसके जो ऑर्डर होते हैं सॉइल के, यहां से क्वेश्चन आते हैं, सॉइल ऑर्डर गण, यहां से क्वेश्चन आते हैं। तीसरी चीज क्या है आपको पढ़नी है जो इसमें, इसमें जो सॉइल वाटर होता है, यहां से क्वेश्चन आ सकते हैं। तीसरी चौथी चीज क्या है बेटा, टिलेज से क्वेश्चन आते हैं, जितने भी टिलेज होती हैं आपकी, जैसे इसमें जीरो टिलेज पढ़ लेना, ठीक है, सेकेंडरी आपका primary tillage, secondary tillage, zero tillage होता है, आफ्टर कल्टीवेशन होता है, बहुत सारी चीजें होती हैं। इसके बाद क्या हो सकता है आपका इंपॉर्टेंट, देखो उत्पत्ति हो गया, ऑर्डर हो गया, सॉइल वाटर हो गया, टिलेज हो गया। इसके बाद आपके इसी में आ जाएगा फर्टिलाइजर। फर्टिलाइजर से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं बच्चे। अब देखो जो मेन मेन टॉपिक है जहां से क्वेश्चन आ सकते हैं, फर्टिलाइजर आप अच्छे से कवर कर लो, ठीक है। फर्टिलाइजर के बाद हो गया आपके ग्रीन मैन्योर क्रॉप्स होती हैं, ठीक है, यानी ऑर्गेनिक मैन्योर जो भी होते हैं, ऑर्गेनिक मैन्योर जो होते हैं। इसके बाद आपके बायो फर्टिलाइजर से क्वेश्चन आते हैं, बायो फर्टिलाइजर ये इंपॉर्टेंट है, फर्टिलाइजर, तो ये इंपॉर्टेंट कुछ टॉपिक्स है और भी आप ऐड कर सकते हो, बट I think so यदि आप रिवीजन कर रहे हो तो रिवीजन प्रोस्पेक्ट से जो मेन मेन टॉपिक रहने वाले वो मैं बता रहा हूँ। बात करता हूँ हॉर्टिकल्चर की, तो बच्चों देखो हॉर्टिकल्चर में आपको हॉर्टिकल्चर से उतना वेटेज नहीं मिलता, सबसे ज्यादा आपको मिलेगा तो एग्रोनॉमी या सॉइल साइंस से। दूसरा चीज तीसरा आता है हॉर्टिकल्चर। अब देखो 50 क्वेश्चन इन तीनों से रिलेटेड आने हैं आपको। तो यदि मैं बात करता हूं हॉर्टिकल्चर की, यानी उद्यान विज्ञान की, तो उद्यान विज्ञान में सबसे पहले तो आपकी आती है ऑर्चर्ड प्लानिंग, यानी उद्यान को लग, ऑर्चर्ड यानी उद्यान को लगाने की जो प्लानिंग करते हैं, जो विधियां होती है उनके बारे में आती है, ठीक है। एक तो ये हो गया आपका। नंबर दूसरे की बात करूं मैं ऑर्चर्ड प्लानिंग के बाद, यानी उद्यान को कैसे लगाते हैं, उसकी फील्ड सिलेक्शन कैसे करते हैं, कैसे चयन करते हैं, यहां से क्वेश्चन आ जाते हैं। दूसरी चीज इसकी लगाने की मेथड्स आ जाती हैं बच्चे, है ना, विधियां आ जाती हैं, ठीक है, उद्यान लगाने की, जैसे स्क्वायर मेथड है, वर्गाकार, त्रिभुजाकार, षटभुजाकार, ठीक है, आपकी पंच पंचवृक्ष विधि है, तो ये सब आ जाती है। तीसरी जो आती है बेटा, ये आती है आपकी प्रूनिंग, कटिंग और सॉरी आपकी आती है कृंतन से, हिंदी में बोलने की कोशिश, कृंतन से आती है आपकी, आ, और मतलब सबसे पहली चीज, हाँ, प्रोपागेशन मेथड से आ जाती है। प्रोपागेशन मेथड, प्रोपागेशन मेथड समझते हो बच्चे, यानी प्रवर्धन की विधियों से आते हैं, प्रवर्धन, ठीक है। तो प्रवर्धन जैसे लेयरिंग होती है, ठीक है, कटिंग होती है, स्टेम कटिंग, ठीक है, रूट कटिंग होती है, तो बहुत सारी चीजें प्रवर्धन से आ जाती है। इस पर मैं लेक्चर बना के डाल चुका हूं, तो ये देख लेना। प्रवर्धन के बाद बात करता हूं तो यहां से आपका एक और टॉपिक निकल के आता है, मेथड्स हमारी ये हो गई हैं, लगाने की विधियां हो गई, प्रोपागेशन हो गया, ऑर्चर्ड प्लानिंग हो गई। इसके बाद बात करते हैं तो देखो जो आपके इस सिलेबस में फ्रूट क्रॉप है उसको पढ़ लो, उसकी भाई स्पेसिंग वगैरह पढ़ लो, मतलब स्पेसिंग समझ रहे हो, स्पेसिंग मतलब दूरी वगैरह कितनी होती है। इसके बाद सबसे ज्यादा इसके पूछी जाती है वैरायटी से, किससे, वैरायटी, वैरायटी क्रॉप की भी मैंने वैरायटी बताई नहीं है, बट पढ़ लेना, जो जो इंपॉर्टेंट वैरायटी है वहां से भी क्वेश्चन आते हैं बच्चे, तो यहां से भी इसकी वैरायटी पूछी जा सकती है। समझ में आई बात? तो अब बात करते देखो स्पेसिंग तो यहां पर हो गया, अब छठवां क्या रह जाता है, कुछ होते हैं जैसे मान लो देखो मैंगो, मैं फ्रूट क्रॉप में ही बता दे रहा हूं, सबसे इंपॉर्टेंट मैंगो से आएंगी, मैंगो से डिसीज पूछ लिए जाते हैं, ठीक है, मैंगो से इसके रोगों के बारे में पूछ लिया जाता है, ठीक है। इसके बाद आता है नींबू, नींबू बड़ा इंपॉर्टेंट है, सिट्रस वर्गीय, इससे पूछ लिया जाता है बच्चे। पपीता भी इंपॉर्टेंट है, पपाया, इससे भी पूछ ले, तो इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हैं ये। तो इनके देखो मैंगो के डिसीज, नींबू के डिसीज और पपीता के, ये तो पढ़ के ही जाना है, यहाँ से क्वेश्चन आने की पक्की पक्की संभावनाएं रहती है, ठीक है। तो ये मैं ऑलमोस्ट आपको ज्यादा नहीं बता रहा हूँ। तो ये हॉर्टिकल्चर है, आपकी प्रोपागेशन मेथड्स, लगाने की विधियां, ऑर्चर्ड प्लानिंग कैसे जाती है। इसके बाद इसी में आपका आ जाएगा थोड़ा बहुत फ्लावरिंग, क्या आ जाएगा, फ्लावरिंग। तो फ्लावरिंग में सबसे बड़ी देखो कई बार का जो पेपर एनालिसिस किया है मैंने वो यही देखा है बच्चे कि क्या है कि आजकल जो क्वेश्चन इसमें ट्रेंड में डालता है फूल, फूल की खेती से, है ना, फूलों की खेती से जो क्वेश्चन डालते हैं वो डालते हैं या तो पर्टिकुलर किसी फ्लावर प्लांट के बारे में पूछा जाता है कि भाई साहब ये कौन सा प्लांट है, ये किस ऋतु में अच्छा उगता है, कैसा होता है, क्या होता है। तो आपको क्या करना है, जितने भी फ्लावर प्लांट आपके मेंशन है एक बार उनके बारे में पढ़ लेना। यानी पीएटी का जो आपका सिलेबस है, पीएटी का जो सिलेबस है उसमें जो भी ऑर्नामेंटल प्लांट क्या है बेटा, ऑर्नामेंटल, ऑर्नामेंटल प्लांट्स जितने भी हैं इनको एक बार पढ़ लेना है भाई साहब कि ये कौन से ऋतु के हैं, कब उगाए जाते हैं, ये क्वेश्चन आता है। इसके बाद इसका नेचर कैसा होता है, ये झाड़ी भर मतलब श्रब श्रब्जी होते हैं यानी झाड़ी वाले होते हैं, ये तने वाले होते हैं। तो देखो कई बार इस टाइप के क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। तो एक तो बात ये हो गई। दूसरी चीज आप गार्डन पढ़ लेना बच्चे, आजकल यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना है, कौन से गार्डन, जैसे मुगल गार्डन है, बहुत सारी चीजें। इसके बाद घास के बारे में पढ़ लेना, लाउन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है, उसके लगाने की विधियां क्या होती हैं, तो ये सब चीजें बहुत ही इंपॉर्टेंट मैटर करती हैं। इतना समझ में आया क्या बच्चे? चलो, तो ये तो थी आपके पचास नंबर की बात। अब बताओ मुझे, ये पचास नंबर कितने खतरनाक है मेरे बच्चे, ये पचास नंबर कितने खतरनाक है। अब बात करते हैं डायरेक्टली जो पचास नंबर है, बिल्कुल बिल्कुल जहां से आप इजीली वो क्वेश्चन उठा सकते हो, वो है हमारा क्या है, वो है आपका animal HUSBANDRY. यहां से बच्चे आप पता है आपको सीधा सीधा पचास में से पचास क्वेश्चन भी ला सकते हो, fifty out of fifty question भी इसमें मार सकते हो। कैसे? देखो सबसे पहले, सबसे पहले तो आपके जो मोस्टली क्वेश्चन आते हैं जो आजकल आते हैं, ठीक है, तो वो क्वेश्चन आपको सबसे पहले इसमें क्या-क्या पढ़ना है। देखो तो पहले तो आपको पढ़ना है एनाटॉमी के बारे, यानी पशु की शरीर की रचना के बारे में। किसके बारे में? शरीर रचना के बारे में, एनाटॉमी के बारे में पढ़ना है, ठीक है। एनाटॉमी के बारे में, हड्डियों के बारे में पढ़ लेना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं। दूसरी चीज बात करते हैं आपको जो पढ़ना है, दूसरी चीज पढ़नी है आपको सबसे जहां से ज्यादातर क्वेश्चन आते हैं वो है बेटा रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ठीक है। रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ही आपका आ जाएगा ब्रीडिंग, ठीक है, क्या आ जाएगी? ब्रीडिंग, यानी प्रजनन की विधियां, ठीक है, प्रजनन विधियां आ जाएंगी। यहां से क्वेश्चन आते हैं। इसमें जैसे सबसे, इसमें कई बार क्वेश्चन आता है आपका एआई से, यानी आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, यानी कृत्रिम गर्भाधान से क्वेश्चन आया बच्चे, ठीक है। तीसरी बात करते हैं हम, तीसरी बात करते हैं ब्रीड की, नस्लों की। नस्लों से क्वेश्चन आते हैं। नस्लों में आपको क्या पढ़ना है बेटा, इनके लक्षण पढ़ने हैं, यानी दिखने में कैसी होते हैं ये, ऐसे क्वेश्चन आते हैं इसके, ठीक है। इनकी स्पेसिफिक देखो क्वेश्चन, एग्जामिनर क्वेश्चन के लिए उठाने के पहले उसमें क्या देखता है कि उस क्वेश्चन, उसके उठाने के पीछे उसकी क्वालिटी क्या है, ये देखेगा बच्चे, ठीक है। ब्रीड के बाद बात करते हैं, ब्रीड के बाद बात करते हैं हम, ब्रीड यानी नस्लों के बाद बात करते हैं, ठीक है, नस्लों के बाद बात करते हैं। इनके लिए आ, सबसे बड़ी चीज रोगों की, देखो इंपॉर्टेंट चीजें बता रहे हैं, रोग, रोगों की बात करते हैं, डिसीज की बात करते हैं, ठीक है। तो डिसीज में आपको इनके लक्षण सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं लक्षण से आ रहे हैं। दूसरी चीज, इसका जो रोगजनक होता है बच्चे, रोगजनक जान रहे हो, रोग कारक जो होता है जिससे रोग होता है, देखो रोग तीन से होता है, या तो वो बैक्टीरिया से होगा, बैक्टीरिया से, या होगा आपका किससे, या तो होगा वायरस से, या होगा आपका किससे बच्चे, फंजाई से या फंगी से, ठीक है। तो इनसे, तो ये कौन सा होता है, कौन सा किसके द्वारा होता है, ये चीज आपको पढ़नी है। इसके बाद बात करते हैं रिप्रोडक्टिव हो गया, मैंने यहाँ पर बता दिया, ब्रीडिंग हो गया, शरीर रचना हो गई। इसके बाद और क्या इंपॉर्टेंट रह जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट रह जाता है आपका दुग्ध क्षरण तंत्र, ठीक है, यानी मिल्क का लैक्टेशन। छठवा आप पढ़ लेना यहाँ से जो इंपॉर्टेंट है, क्या आ सकता है, जो मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है मैं वो चीजें बता रहा हूँ जहां से नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा आने। इसके बाद फीडिंग से भी क्वेश्चन आते हैं एनिमल की, ठीक है, फीडिंग से भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। आपको पशु आहार से को भी पढ़ना है, ज्यादा नहीं पढ़ना है बस, है ना। इसके डेफिनेशन पढ़ लेना, संतुलित आहार क्या होता है, संतुलित आहार के बारे में पढ़ लेना। इसके बाद बहुत सी बैलेंस रेशन जो होता है आपका, है ना, संतुलित आहार जो होता है। इसके बाद आहार के जितने भी प्रकार होते हैं वो पढ़ लेना। फीडिंग हो गया आपका, और क्या आ सकता है यहाँ से, और क्वेश्चन आ सकते हैं बच्चे। फीडिंग तो आपका ये हो गया, दुग्ध क्षरण हो गया, फीडिंग हो गया। दूसरी चीज डिसीज भी हो गई, ब्रीडिंग नस्लें हो गई। अब और क्या रह जाता है इसमें इंपॉर्टेंट चीजें, यदि मैं बात करूं फीडिंग के बाद तो बात करता हूं, हम्म, फीडिंग के बाद कुछ इंपॉर्टेंट चीजें मैं बता रहा हूं आपको। यदि मैं बात करूं फीडिंग के बाद, हाँ जी, मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट है ना, दुग्ध उत्पाद से भी क्वेश्चन आते हैं, दुग्ध उत्पाद और इनमें उपयोग होने वाले जो यंत्र होते बच्चे उससे क्वेश्चन आते हैं, जैसे बटर चर्नर, देखो सब कुछ आपका उसमें दिया है, ठीक है। बटर चर्नर क्या होता है, ठीक है, बहुत सा सेपरेटर क्या होता है, क्रीम सेपरेटर, सेपरेटर, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं बच्चे, तो आपको इस तरीके से कंप्लीट करना है। अब बोलोगे सर ये मैं कंप्लीट कहां से करूं? बच्चे आप लोगों को जो एमपी बोर्ड वाले सभी बच्चे हैं, तो मैं बताऊं आपका दिमाग नहीं चल रहा है, आपको कहीं पर भी कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है बच्चे। आप इलेवेंथ की बुक उठाओ और उठा लो बच्चे ट्वेल्थ की बुक, और जितने टॉपिक मैंने आपको बताए हैं आप इन बुक से ये टॉपिक कवर कर लो, आप इन बुक से ये टॉपिक कवर कर लो बच्चे, इन बुक से डेफिनेटली यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाएगा। इसमें आपके प्रैक्टिस सेट्स भी रहते हैं, सब कुछ रहता है बच्चे, कुछ नहीं जाता। इतना प्यारा इसमें दिया गया, पूरा डिस्क्रिप्शन दिया गया है विद क्वेश्चन के साथ, लेकिन आप इधर उधर भागते रहते हो बच्चे, आप इनसे कवर कर सकते हो। तो I hope कि ये चीज़ें समझ में आई होंगी बच्चे। आप ज़्यादा मत सोचो, कम टाइम बचा है, तो जो जो टॉपिक मैंने बताया उन टॉपिक को उठाओ एग्रीकल्चर में और लग जाओ, समझ में आया। और कुछ नहीं, आपके पास जो ग्यारहवीं की बुक है, जो बारहवीं की बुक है, उस बुक से बुक को उठाओ और सिलेबस में से उन टॉपिक को निकालो। कुछ कहीं से पढ़ने का ना इधर का पीडीएफ ना उधर का पीडीएफ, आपका उसी में से आएगा बच्चा। ये आप लोग मेंटेलिटी बना के रखते हो। तो I hope कि मेरी चीज़ें आप समझ रहे होगे बच्चे। बहुत ही कम समय है, आप नेट पर यहाँ सर्च करके वहाँ सर्च करके ये पीडीएफ करके वो पीडीएफ करके कुछ नहीं मिलने वाला बेटा। आपके पास बढ़िया प्यारी सी इलेवेंथ की बुक होगी, ट्वेल्थ की बुक होगी, तो इन बुक को ही पढ़ लो, सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका हंड्रेड परसेंट उद्धार हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। समझ में आया बच्चे? यदि ये अच्छा लगा हो ये वीडियो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।